नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में जो है ये आप लोग बहुत दिनों से मेरे से एक पूछ चीज़ पूछ रहे थे, काफ़ी टाइम हो गया था कि सर क्या ये भर्ती फंस सकती है, क्या रीज़न है फंसने के और क्या कारण है कि इस भर्ती को पंचवर्षीय योजना बनाया जा सकता है। जैसा कि पहले जो है आपका जितने भी दरोगा के पेपर हुए हैं, दरोगा की जो एग्ज़ाम्स हुए हैं, उनको उनमें और इनमें क्या अंतर है 2021 की जो भर्ती में, पूरी वीडियो देख लेना, हो सकता है आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए, थोड़ा सा आप जो है वो जो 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 एक पॉजिटिव साइड में या नेगेटिव साइड में दोनों बातें इसमें मैं करूँगा, उसमें आप आ सकते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले देखते हैं। देखिए जैसा कि आपको पता है कि हमारे सामने, ठीक है, खासकर मेरे सामने, ठीक है, आ, मतलब काफ़ी छोटे से लेके 2011 की जब भर्ती आई थी तब मैं काफ़ी छोटा था, और उसके बाद जो है आप जो है ऐसे समझ लीजिए कि 2011 के बाद फिर आई 2016 में, फिर 2021 में, लगभग आप देखेंगे कि पाँच पाँच साल का गैप जो है इनमें आ रहा है। ठीक है, प्लस फाइव प्लस फाइव अगर आप देख लेते हैं तो पाँच पाँच साल का गैप आ रहा है, क्योंकि यही सब चुनावी साल थे उस टाइम। ठीक है, चुनाव से एक साल पहले का जो सीन होता है वो था। अब 2011 की भर्ती में पहला बैच जो आया था वो 2016 में ट्रेनिंग करने आया था, मतलब फर्स्ट जो बैच था वो 2016 में ट्रेनिंग करने आया था। उसके बाद 2019 तक इनका लास्ट बैच जो टुकड़ों टुकड़ों में आते रहे कोर्ट केस से लड़ लड़ के वो करते गए। 2016 में फर्स्ट बैच और 2019 में लास्ट बैच। अब 2016 का जो बैच है वो जाके अब आपका 2022 में ये आपका जो है जा रहा है फील्ड में, मतलब 2021 2000 आ तो ये गए थे 19 में, लेकिन दो 2022 में जो है वो ये लोग जा रहे हैं। ठीक, तो लगभग आप लगा लीजिए। अब जैसे कि इसके बारे में कहा जाता है कि 2021 में बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि सर इसमें भी पाँच साल लगेंगे या चार साल लगेंगे, तो उस हिसाब से ये भर्ती 2025 में जाके कंप्लीट होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों से एक चीज़ कहना चाहता हूँ, कंपेरेटिव कंपेरिजन करिए तो लॉजिक के साथ करिए। देखिए 2011 में जो प्रॉब्लम हुई थी वो हुई थी वाइटनर को लेके, वाइटनर वाली प्रॉब्लम थी कि भाई उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, और उसके बाद नियमावली में भी चेंज हुआ। तो हमें मेनली ये दो भर्तियों पर फोकस करना है, 2016 और 2021। 2016 की भर्ती पूरी की पूरी नॉर्मलाइजेशन के बेसिस पे फंसी हुई थी, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन के आ, के बेस पे फंसी हुई थी, जो कि अब क्लियर, अब जाके वो क्लियर हो चुकी है। ठीक है, अब इस जो ये जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो था, अगर मैं मानता हूं अगर ये नॉर्मलाइजेशन का ऑर्डर हाई कोर्ट का होता तब आप लोगों के लिए प्रॉब्लम हो सकती थी, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो भी डबल बेंच का, जस्टिस विनीत सरन और जस्टिस यू यू ललित, इन्होंने जो जो एक जजमेंट दिया सात तारीख को, सात आपका जनवरी को 2022 में, इनके अनुसार जो है वो ये है कि भाई जो नॉर्मलाइजेशन का जो जो प्रक्रिया है और जो भर्ती बोर्ड ने जिस तरीके से नॉर्मलाइजेशन किया वो बिल्कुल ठीक था, जबकि हाईकोर्ट की double bench justice Sunita Agarwal और एक और थे कोई, ठीक है, ध्यान नहीं है मेरे को, उन्होंने ये कहा था कि भाई जो नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस जो आपने किया है और जो आपने नोटिफिकेशन में लिखा है, नोटिफिकेशन में आपने 50% लिखा है और आपने यहाँ पर जो है जो जो आपने 50 परसेंटाइल के हिसाब से आपने जो है रिजल्ट निकाला, और उसके बाद भी आपने क्या करा कि पहले एक स्लॉट के बच्चों का आपने रिटर्न के बाद आपने नॉर्मलाइजेशन कर दिया और जो दूसरे स्लॉट के बच्चे थे उनका आपने फाइनल रिजल्ट बनाते समय आपने जो है वो नॉर्मलाइजेशन कर दिया। तो ये तो आपका एक ही एक ही मैच में आपने कई बार जो है वो रिव्यू रिव्यू ले लिया, वो चीज़ ठीक नहीं है। अगर आपको नॉर्मलाइजेशन करना है तो सबका एक साथ करते। चलो जो भी है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या देखा क्या नहीं देखा वो मैटर नहीं करता। लेकिन अब जो 2021 की जो भर्ती है ये और 2016 की भर्ती के साथ एक चीज़ और क्या थी कि ये जो हैं सपा प्रमुख जो हैं ये आपके अखिलेश यादव जो हैं, अखिलेश यादव, उन्होंने ये भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला था और उसके बाद ये भर्ती जो है वो बीजेपी के टाइम पे, बीजेपी गवर्नमेंट में कंप्लीट हुई। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात ये बता दूं, 2016 का रिटन जो है, रिटन एग्जाम भी जो है वो आपका इसी बीजेपी गवर्नमेंट में ही हुआ था 2017 दिसंबर में, ठीक। लेकिन 2021 के साथ क्या है कि यहाँ पर आपको एक पॉजिटिव साइड देखने को क्या मिलती है कि यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन भी बीजेपी गवर्नमेंट ने निकाला और उसके बाद रिटन एग्जाम जो कि किसी भी एग्जाम का एक सबसे इंपॉर्टेंट बिंदु माना जाता है, ठीक है, रिटन एग्जाम आपका 60% का, 60 टू 70% का वेटेज लेके चलता है, ये आपका यही गवर्नमेंट कंप्लीट करा के जा रही है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए जैसे बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि सर अगर बीजेपी वापस नहीं आई तो सपा वाले इसको इसको जो है वो ख़त्म कर देंगे या फिर रद्द हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक। ये रद्द करना ये करना कुछ कोर्ट कानून कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है, जिसमें कि सभी लोग हम जो हैं उसके अधीन हैं। अब जैसे अगर नोटिफिकेशन रद्द करने को होता तो 2016 का नोटिफिकेशन 2017 में रद्द हो जाता और भाई फ्रेश नोटिफिकेशन 2018 में लॉन्च करके उसके बाद पेपर करा देते, ठीक। लेकिन हुआ क्या भाई, भाई ठीक है नोटिफिकेशन जारी कर दिया, भर्ती हम करा दे रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे ही अगर अगर बीजेपी गवर्नमेंट ये आपका रिटर्न करा के जा रही है तो मैं इतना दावे से कह सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट कह सकता हूँ कि इस भर्ती को कुछ नहीं होने वाला है। ये भर्ती एज इट इज़ रहेगी, ना ये भर्ती रद्द होगी, ना ये भर्ती डिले होगी। ये भर्ती डिले होने के भी कोई इसमें कोई चांसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई अब भर्ती बोर्ड को बन, भर्ती बोर्ड को मिल चुका है एक ब्रह्मास्त्र, और उस ब्रह्मास्त्र के अनुसार क्या, और वो ब्रह्मास्त्र है सुप्रीम कोर्ट का। अगर आप कल को जाके अपना रिटर्न रिटर्न एग्जाम का रिजल्ट या फिर फाइनल रिजल्ट को जाके अगर आप हाई कोर्ट में जाके उसको चैलेंज करते हैं तो वहाँ पर भैया भर्ती बोर्ड आएँगे, भर्ती बोर्ड आएगा और बता देगा देखो भैया ऐसा है सर, हाई कोर्ट के जज से सर ये देखिए ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, उसके अनुसार 2016 में जो प्रोसेस हमने किया था उसी के अनुसार हमने इनका नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस किया है। भाई वो तुरंत रिट खारिज कर देगा, कोई मतलब ही नहीं बनता है, ठीक। तो इसकी भर्ती की प्रक्रिया जो है वो आपका तेजी से होगी, ठीक। लेकिन तब भी आपका एक साल, वन ईयर तो आपका प्रोसेस प्रोसेस होने में पूरा लग जाएगा भाई। कई चरण हैं भाई, देखिए रिटर्न भी है, उसके बाद dvpst है, फिर उसके बाद पीईटी है, ठीक है, उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट है, फिर मेडिकल है, फिर उसके बाद जो है एलआईयू जांच करेगी, उसके बाद जाके आपको जब जब मिलेगा तब जाके आप ट्रेनिंग पे जाएंगे, ठीक है। तो कुल मिला के 2022 आपका एंड आ सकता है, 2022 के दिसंबर में या फिर 2023 की जनवरी में आपको जो है वो ज्वाइनिंग आपको दे दी जाएगी, मतलब आपको ट्रेनिंग सेंटर पे भेज दिया जाएगा। अब आप खुद लगा लीजिए, जब नोटिफिकेशन पिछले साल निकला था और अब से लगभग आपके 10-11 महीने होने जा रहे हैं, 10 महीने, पता चला समय का, समय का कुछ पता भी नहीं चला। ऐसे ही आपको दिसंबर कब आ जाएगा पता भी नहीं चलेगा। तो ये भर्ती मेरे ख्याल से, मैं जो अपना एक अनुमान लगा रहा हूँ उसके अनुसार ये भर्ती किसी भी कीमत पर फंसने नहीं वाली है और ये भर्ती आपकी पूरी कंप्लीट होगी, क्योंकि क्योंकि इस भर्ती में कोई कानूनी दावपेच नहीं है, ठीक। हरी झंडी भाई सुप्रीम कोर्ट से मिल चुकी है, तो किसी भी प्रकार से आप ये सोच के चलें कि नहीं अब तो ये फंस जाएगी, बहुत धांधली हुई है, कुछ नहीं। आप देखते चले आ रहे हैं, पिछले पाँच सालों का ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देखिए, सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, किसी ने भी सरकार के विरोध में कोई भी आपका ऑर्डर नहीं निकाला है, ठीक है। अब जो भी जो है वो बिंदु देखते हो, जो भी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू देखते हैं, वो बात अलग है। तो ये भर्ती आपकी किसी भी कीमत पर न फंसेगी और ना ही इस भर्ती में किसी प्रकार से कोई लीगल एस्पेक्ट आएगा। मैंने आपको बता दिया, क्योंकि भैया सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उनके पास। भाई देखिए, आप चैलेंज किस बेसिस पे कर सकते थे? तो आप चैलेंज इसी बेसिस पे तो कर सकते थे कि सर रिटर्न रिटर्न का जो रिजल्ट निकाला है इन्होंने नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में इन्होंने बहुत धांधली करी है, ठीक, यही कह सकते थे आप। अब आपके पास यही रह जाता है। लेकिन भाई ये तो कहेंगे सर हमने नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया वही रखी है जो 2016 में थी और 2016 का ऑर्डर सर ये रहा, इस ऑर्डर के अनुसार हमने ये किया है और अब जो है किसी भी प्रकार से, तो ये समझ लीजिए कि ये भविष्य में मतलब आने वाली कई वैकेंसियों के लिए जिसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया है। अब जैसे दर सिपाही की वैकेंसी होती है, सिपाही में क्या है यार, दो शिफ्टों में पेपर होता है, ठीक है, चार पांच नंबर का गैप रहता है। यहाँ आपकी चौवन शिफ्ट है, यहाँ कहाँ दो शिफ्ट या फिर चार शिफ्ट मान लो, यहाँ चौवन शिफ्ट है, अंतर नहीं पड़ेगा क्या? तो नॉर्मलाइजेशन का अच्छा खासा अंतर पड़ता है। जो लोग ये कह रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन का फर्क कम पड़ेगा, एक दो क्वेश्चन का, एक दो नंबर का पड़ेगा, नहीं, मैंने ये नहीं मानता हूँ, ठीक है, क्योंकि 2016 को को अगर आप करीबी से देखेंगे तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा, उसमें तो कितनी 29 शिफ्ट थी, ठीक है, 29 शिफ्ट उसमें थी, क्योंकि ऑर्डर में 29 शिफ्ट ही लिखा हुआ है इन्होंने, सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है। तो 29 शिफ्ट में जब इन्होंने जो है अच्छा खासा गैप आया उसमें, ठीक, 320 वाला 270, 260 पे गिरा आके, 270 वाला 300 क्रॉस कर गया या 290 पहुंच गया, लगभग आपका 20 से 25 क्वेश्चन का हर बंदे को, ठीक है, ज़्यादातर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर बंदे को, उसमें फिर ये भी देखा जाएगा कितने आपने अटेम्प्ट करे हैं, हर एक आदमी को ज़्यादातर कोशिश ये करी जाएगी 70% तक जो कैंडिडेट है उनको 20 से 25 नंबर के बीच का, मतलब एक से लेके दस से लेके सॉरी दस से लेकर पच्चीस नंबर का आपको वेटेज आपको मिलेगा, या आपके घटेंगे या आपके बढ़ेंगे। हो सकता है आप ही की शिफ्ट में जो है दस नंबर बढ़ जाएँ या आप ही की शिफ्ट में पच्चीस नंबर बढ़ जाएँ और आप ही के साथ वाला बंदा जो है वो माइनस बीस में हो जाए या माइनस पाँच में हो जाए या माइनस दस में हो जाए। तभी मैं कहता हूँ इस समय कोई भी किसी भी प्रकार से कोई डेटा दिखा रहा है, कोई डेटा कुछ कर रहा है, कोई कह रहा है शिफ्ट टफ थी, ईजी थी, फला नहीं थी, ढिमका नहीं थी, कुछ भी नहीं, उस पर भरोसा करने की ज़रूरत है। रिटर्न के रिजल्ट तक का वेट करिए, ठीक है। कोशिश पूरी करी जाएगी कि इस समय जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाए, लेकिन अब देखिए कहाँ तक जारी होता है, ज़्यादा टाइम बचा ही भी नहीं है अभी इस महीने में। भैया तेरह तारीख हो गई, लगभग सत्रह दिन आपके बचे हुए हैं बस। उसके बाद क्या चुनाव, अब चुनाव करवाया जाएगा या फिर ये, ये आपका करवाया जाएगा, ठीक। तो कोई भी गवर्नमेंट आए, मैं कहता हूं अगर अगली बार सपा बन गई, बीजेपी बन गई, बीएसपी बन गई, आप बन गई, कांग्रेस बन गई, वैकेंसी पूरी होनी है। क्योंकि वैकेंसी को अब आप लोग कहेंगे नोटिफिकेशन में लिखा हो किसी भी चरण से वापस ली जा सकती है। अरे भैया तब भी कोर्ट में आपको बताना पड़ेगा इस गवर्नमेंट को किस बेसिस पे वापस लिया आपने, मतलब मजाक चल रहा है क्या, ठीक है। और करोड़ों रुपए का जो रेवेन्यू का नुकसान होगा गवर, वो गवर्नमेंट का, उसका क्या जो पेपर कराने में हुआ, आप लोग कहेंगे वो तो हमने फीस जमा करी है। अरे इतनी फीस जमा नहीं होते हो पाती है जितने कि आप सोचें कि इतना ज़्यादा भारी भरकम जो है सारी चीज़ें उसमें हो, ठीक। तो अपने दिमाग से ये चीज़ निकाल दीजिए कि इस साल आपको किसी भी कीमत पे साढ़े नौ हज़ार दरोगा, जो नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस जो हैं कैंडिडेट जो हैं, जो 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 एक लकी कैंडिडेट होंगे, उनको नौकरी मिलने वाली है, इसी साल मिलेगी 2022 में, ठीक। आपको अगले साल का वेट नहीं करना पड़ेगा। ये मैं दावे से कह सकता हूं कि इस वैकेंसी पे किसी भी प्रकार से, क्योंकि इस वैकेंसी पे आप चीज़ देख रहे हो कि इस वैकेंसी पे आप एक चीज़ देखेंगे कि जैसे कि ऐसे समझ लीजिए कि ये एक, एक तरीके से एक ये ब्रह्मास्त्र है या फिर एक, एक ये कोई स्क्वायर शेप है। अब उस पर आने वाले कोई भी, मैंने देखा, मैंने इसको बहुत करीबी से देखा है कि पहले एज रिलैक्सेशन का मैटर से हमला किया गया, वो ध्वस्त। नॉर्मलाइजेशन का मैटर पे हमला किया जाने वाला था, वो भाई 2016 वालों से के कारण ध्वस्त, ठीक। तो दो तीन लीगल लीगल एस्पेक्ट होते हैं, उसके अनुसार जो है इस भर्ती पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है भैया। तो ये हमारी कहानी थी। अब इसको सुन लिया हो तो अपना जो है मोटिवेट हो जाइए और वेट करिए रिटर्न के रिजल्ट का, बिल्कुल बौखलाइए मत, थोड़ा सा धैर्य रखेंगे, धैर्य बहुत बड़ी चीज़ है और इतना ध्यान रख लेना, अगर आप धैर्य रखते हैं तो सर्विस के एंड तक जब आप लास्ट में डिप्टी एसपी बन के रिटायर होंगे या, या एएसपी बन के रिटायर होंगे, तो आपके, आप जब अपना एनालाइज करेंगे तो आप यही देखेंगे कि धैर्य के कारण ही मैं इतनी लंबी नौकरी ये कर पाया। तो पेशेंस रखिए, पेशेंस अच्छा फल दे जाता है। अगर जल्दबाजी करेंगे, कमेंट बॉक्स में गालियाँ लिखेंगे, ट्विटर वहाँ पे जो है Telegram चैनल पे जाके गालियाँ लिखेंगे, कुछ नहीं, आपका बुरा, आपका जो है उसमें नुकसान है भाई। गालियाँ देना कोई बहुत अच्छी बात तो होती नहीं है, किसी भी गवर्नमेंट को कोसना, आपका पर्सनल जो कुछ भी हो वो अलग बात है भाई। आप एसपी को पसंद करते हैं, बीएसपी को पसंद करते हैं, बीजेपी को पसंद करते हैं, आपको करते हैं, कांग्रेस को करते हैं, वो आपका पर्सनल मैटर है।
ठीक है। लेकिन किसी एक के कारण दूसरे को गालियाँ बको, दूसरे के कारण तीसरे को, आपस में मैंने देखा इस समय सपा बीजेपी वाले भिड़ जाते हैं, चैनल पे ही भिड़ जाते हैं आपस में ही। कमेंट देखता हूँ तो उसमें एक कमेंट पे जो है बीस बीस तीस तीस कमेंट आ रखे हैं, सिर्फ क्या पॉलिटिक्स। अरे आप स्टूडेंट हो, पॉलिटिक्स में उतना ही घुसो घुसो जिसमें आपका फ़ायदा हो, ठीक है। पूरी तरीके से घुसने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप एक नौकरी वाले बंदे हैं। तीस साल नौकरी करेंगे जाके तो तीस सालों में कम से कम छः छः बार गवर्नमेंट बदलेगी। अगर कोई भी बंदा, मैं कहता हूँ कोई भी कैंडिडेट इस समय तीस साल की उम्र का है या मान लीजिए पच्चीस साल की उम्र का है, तो आप पैंतीस साल नौकरी करेंगे तो पैंतीस सालों में सात बार गवर्नमेंट बदलेगी। हो सकता है कि एक दो बार रिपीटेशन हो जाए, तो ऑन एन एवरेज पांच बार अगर गवर्नमेंट बदलती है तो आपको हर गवर्नमेंट के साथ नौकरी करनी है। तो अपने आप को न्यूट्रल बनाएंगे तभी आप नौकरी कर पाएंगे, अदरवाइज फिर वही है कि ऐसी जगह फेंक दिए जाओगे, ठीक, रहने वाले सहारनपुर के हो, फेंक दिया तुम्हें चंदौली, ठीक है, गोंडा, बहराइच, ठीक, तो वहाँ जो है बस वहीं पॉलिटिक्स करते रह जाओगे। इसलिए न्यूट्रल रखिए अपने आप को, जो आपका राजनीतिक जो परिप्रेक्ष्य, राजनीतिक जो सोच है उसको अपने तक सीमित रखिए, ठीक। समय आएगा भाई हमारे वोट डालने का अधिकार है, वैसे ही पुलिस वाले हैं आप, आप तो दूसरे को वोट डलवाएंगे, खुद तो वोट डालेंगे नहीं आप, ठीक, छुट्टी आपको मिला नहीं करेगी, तो इसलिए न्यूट्रल रखिए अपने आप को। धन्यवाद।